गुरु जी की संगत को जय गुरु जी और गुरु जी को बहुत कोटि कोटि प्रणाम। मैं हम गुरु जी को तिरासी एंड में मिले थे। आ, हम मोहाली में रहते, मैं चंडीगढ़ में हम लोग रहते हैं, पंचकुला में रहते एक्चुअली, तो तब हम मोहाली में रहते थे। गुरु जी छत्तीस सेक्टर में रहते थे। मिस्टर बाजवा थे एक चेयरमैन पंचायत के, तो पता नहीं किस चीज के थे, तो उनके यहाँ रहते थे गुरु जी। तो मेरे उसमें हाथ में दर्द थी, तो हमारे एक नेबर थे, तो बोलते कि गुरुजी हैं वो माला का पानी पिलाते हैं और उससे दर्द ठीक हो जाती है। हम भी, मेरे बच्चियां बहुत छोटी, एक छोटी तो बहुत ही छोटी थी, बड़ी भी इतनी बड़ी नहीं थी। हम दोनों हम जाते थे उनके साथ। तो जिस दिन मैं गई पहले दिन तो उन्होंने, हम लोग गए तो वहां पे दो तीन लोग थे, तो दो तीन चार, चार जने हम भी गए। तो वहां पे लोग मेरे को बोला पानी लेके आओ किचन से। मैं किचन से पानी लेके आई, छह गिलास में पानी लिया हमने, तो गुरुजी के आगे रखा। तो माला, गुरुजी ने माला पहनी हुई थी तब, और उसको मेरे सामने माला में गिलास में डिप करा उन्होंने माला माला को, और सबको एक एक गिलास, आधा आधा गिलास होता था वो पानी जल का, तो वो डाल के दिया हमें। मैंने पिया तो उसमें बहुत अच्छी खुशबू आई। तो हमने उस दिन तो खैर कुछ नोटिस ही नहीं किया। उसके बाद हमारा रूटीन बन गया कि गुरुजी के यहाँ जाना ही जाना है। सुबह हम चले जाते थे और ग्यारह साढ़े ग्यारह वापस आना। वो लोग पड़ोसी नहीं भी जाते थे तो हम लोग जाते थे, मैं और मेरे हस्बैंड और मेरी बच्चियां तो छोटी थी तो साथ में लेके जाना पड़ता था इनको। तो जाना तो जब जाना तो ये, ये रोज का काम हो गया था कि जाके पहले किचन से पानी लेके आना, मैंने छह गिलास, और उसमें से एक गिलास पहले वाला गुरुजी को देना, बाकी गुरुजी को दे देना वहां पे। क्योंकि एक आ, कमरे में गुरुजी एक गद्दा होता था बड़ा सारा, तो उसी पे हम लोग सब उसी पे बैठते थे। बच्चे भी, मतलब जैसे हम चार पांच पांच छह जने से ज्यादा नहीं होते थे लोग। फिर बीच बीच में लोग उठते थे, आते थे, उठते थे, आते थे, ऐसे चलता रहता था। तो हम लोग काफी देर बैठते थे वहां पे। पर उन्होंने वही जो भी किसी ने आना तो पहले उनको गुरुजी ने वो जल देना और फिर कहना चाय बना के ला। मैंने अक्सर मैं बनाती थी चाय जाके उठ के उठ के। तो वहां पे एक सरदार जी थे, पियोन होंगे उनके सरदार जी के दूसरे जो जिनका घर था, तो केवरी दूध वहां वो लोग वो नहीं होते थे, वो लड़का नहीं होता तो कहना दूध फिर हम लेके आते थे पैकेट। हम तो पैकेट, क्योंकि हमें तो गुरुजी के बारे में कुछ भी नहीं पता था, मेरी भी उम्र छोटी थी, तो हम, और ये टाइम खैर तब तो इतना बुरा नहीं था जैसे आजकल चल रहा है, तो तब भी कलयुग ही था सोच लो।
तब भी हम ये नहीं था, विश्वास नहीं था कि गुरुजी क्या होते हैं। हम तो शौकिया तौर पे चले जाते थे पहले पहले तो तो बाद में उन्होंने बोला चल चाय बना के ले बना के लेके आनी, सब रोज ऐसे चलता रहा। एक हमारे सामने लोग आते थे, चीफ मिनिस्टर थे भजन लाल, उनकी वाइफ भी आती थी तब वहाँ। और जो लोग आते थे तो उनको अगर कोई मैनेजर भी है तो उनको वो हेड बता देते थे कि गुरु जी। बाद में वो लोग उसी पोस्ट पे आए, तब हमें समझ नहीं आता था कि गुरुजी क्लर्क को भी मैनेजर बोल देते हैं, क्यों बोलते हैं, तब हमें हम पता हमें पता नहीं था। पर अब मैं आज देखती हूँ कि जब वो लोग रिटायर हुए मिलते हैं मुझे, तो उनकी वही पोस्ट होती जो गुरुजी एड्रेस करते थे उनको। तो तब हमें समझ नहीं थी। देखो हम साल भर जाते रहे, मेरे हस्बैंड हमें घर छोड़ के फिर गुरुजी के पास जाते थे। तो फिर हमारे पास स्कूटर होता था, तब स्कूटर पे इन्होंने उनको लेके जाना, जहां उन्होंने बोला चल मुझे यहाँ वहां लेके चल, वहां लेके चल। तो एक मिस्टर भारद्वाज होते थे वहां पे, गुरुजी के यहाँ आते थे, तो गुरुजी ने ही हमें इंट्रोड्यूस कराया उस आदमी से, मिस्टर भारद्वाज से। वो भी डिप्टी डायरेक्टर थे पंचायत के। तो अच्छा, वो बहुत अच्छी कुंडलियां देखा करते थे हमें। तब तो हमें ये था भी कुंडलियां वाला बहुत अच्छा है, गुरुजी कुछ नहीं है। तो उन्होंने कहा भारद्वाज कुंडलियां देख देखता है, तो उसने कुंडली दिखाई तुसी? असी का नहीं जी, असी तो नहीं दिखाई। अच्छा, फिर इन्होंने अलग से जाना शुरू कर दिया भारद्वाज साहब के पास कि मेरी कुंडली देखो आप। तो देखते थे, फिर उनके साथ भी गुरुजी के पास जाते थे। अच्छा, वो अक्सर गुरु गुरुजी रात को मिस्टर भारद्वाज के घर जाते तो इनको बोलते थे मेरे को छोड़ के आओ वहां पे। तब वो सात सेक्टर में रहते थे, गवर्नमेंट अकोमोडेशन थी तब उनकी, तब उनके पास जाया करते थे। और फिर उन्होंने इनको बताना कि गुरुजी पहुंची हुई पहुंचे हुए हैं और जब ये किसी का कुछ इलाज करते हैं तो रात को खून की उल्टी करते हैं। तब हमें अजीब लगता था कि खून की उल्टी कैसे कर सकते हैं गुरुजी, तो क्योंकि उम्र छोटी थी गुरुजी की भी तब, आ, सिर पे सारे पे बाल थे उनके, एक लुंगी पहना करते थे गुरुजी और ऊपर में कुर्ता पहनते थे। तो वहां पे तब सीडी तब भी लगती थी गुरबानी की, और बदलते थे। कई लोगों को सीडी लाने के लिए भी बोलते थे कि सीडी और लेके आओ, हमें नहीं बोला खैर सीडी के लिए हमें कभी नहीं बोला। तो मेरे को तो ऐसे एक दिन सूट उनका पड़ा था ड्राई क्लीन कराने के लिए, तो मेरे को बोलते इसको ले जाना, इसको ड्राई क्लीन करवा के लाना। अच्छा, मैंने लेके गई उसको सूट को, तो देखा जेब में मैंने हाथ घुमाया कि भी जैसे हम लोग जेब को टटोलते हैं बाद में बीच में कुछ ना हो, कोई पेपर ना हो, तो उसमें से सिक्का निकला। तो मैंने अगले दिन गुरुजी के पास लेके गई, गुरुजी ये, ये पैंट में से निकले। बोलते अच्छा रख लेंगे। मैं क्या नहीं, मेरे को समझ ही नहीं थी, खैर कुछ भी नहीं थी, क्योंकि हम तो गुरुजी को उस नजरिए नजरिए से देखते नहीं थे जो अब वो थे या अब हम मानते हैं उनको, तब हमें कुछ भी पता नहीं था। तो चलता रहा हमारा, ऐसे चलते थे। ये उन्होंने कभी कभी एक दिन ये गए थे उनको साथ में लेके, वहां पे सत्रह सेक्टर गए, तो वहां पे ये सीढ़ी इसमें सिंधी स्वीट होता है, तब दो चार दुकानें बहुत अच्छी अच्छी होती थी तब चंडीगढ़ में सेवनटीन में सिंधी स्वीट है उनमें से भी एक। तो गुरुजी कहते वहां चलो, वहां गए तो ये तीन चार जने थे, तो बैठे बैठे टेबल पे इन लोगों ने कुछ कहा होगा कि भी क्या लाना है खाने के लिए, तो गुरुजी कहते क्या क्या खाना है, तो ये बोलते नहीं ऐसा कुछ नहीं गुरुजी, जो मंगवाया अभी वही खाएंगे। तो कहते उन्होंने क्या किया, हाथ टेबल पे मारा और उस पे जितने जने थे उनको रसमलाई की प्लेट आ गई उस पे। तो अच्छा उनको बहुत अजीब लगा भी रसमलाई कैसे आई। तो तब भी तब भी नहीं सोचा कि भी ये क्यों ऐसा कैसे हो रहा है। ऐसे करते रहे। तो एक दिन कहते मैंने ना फिरोजपुर जाना है, फिरोजपुर फरीदकोट या फिरोजपुर जाना, तो ये हमें मुझे छोड़ के घर में, तो बाद में गए उन्होंने टैक्सी, तब बेस्टर थी टैक्सी, कहते हैं टैक्सी मंगवा, टैक्सी मंगवाई। तो जैसे ही वो गे, टैक्सी गेट पे आई, गुरुजी ने चढ़ना था, तो इनको बोलते कुछ मांग ले तू, तो इन्हें नहीं गुरुजी कुछ नहीं चाहिए, तुसी बस आशीर्वाद दो। अच्छा फिर उन्होंने कॉलर ऐसे हाथ कॉलर की तरफ किया, गर्दन पे हाथ किया, तो वहां से डॉलर निकाला और इनको दिया, बोलते लो रख लो, ले रख ले अपने को। अच्छा मेरी बच्ची छोटी साथ में थी, बहुत छोटी सी थी तब ये। अच्छा इसको उस चीज की होश है कि भी पापा को डॉलर दिया था गुरुजी ने, फिर हमने वो डॉलर अपने पास रखा। अच्छा फिर इनको कभी बोलना परफ्यूम, ये ये वाला परफ्यूम लेके आ, ये वाला परफ्यूम लेके आ। अच्छा फिर हम सोचते पक्का गुरुजी परफ्यूम लगाते हैं और माला डिप कर लेते होंगे सुबह ही, और रोज जो हम जल पीते हैं उसमें वो उनकी वही फ्रेग्रेंस आती, तब हम सोचते थे। पर वो ऐसा नहीं था, वो हमें बाद में पता चला। तब वो वो भी बच्चे बच्चे जैसे थे, मतलब अभी टीन एज से तो खैर क्रॉस कर चुके थे, क्योंकि डबल एम ए कर रखी थी तब भी उन्होंने, पर हमसे मेरे से तो दो तीन साल बड़े होंगे, चार साल बड़े होंगे, बस इससे ज्यादा नहीं थे। तो तब हम उनकी वो हमें लगता था वो भी सीरियस नहीं, हम भी सीरियस नहीं है, हम बस चले जाते थे ऐसे रोज ही एक बस मस्ती करने के लिए समझ लो, कुछ भी करने के लिए। फिर ऐसे चलता रहा चलता रहा, ये जाते थे तो भरद्वाज साहब कहते, अच्छा बीच में उन्होंने, मैं आप बहुत डिस्क्लोज नहीं करूंगी आज ये, उन्होंने कोई काम इनको कहा जब चल रहा था, तो इन्होंने वो काम कर दिया उनका। तो भरद्वाज साहब को बोला कि ऐसे ऐसे गुरुजी ने करवाया। वो बोलते तूने क्यों किया, तो ये बोलते अब तो मैंने कर दिया। तो बोलते तू ना उनको वापस कर दे, उनको उनको बोल जी मैंने नहीं करना।
तो इन्होंने हमारा बुरा टाइम होना था शुरू, क्योंकि वो तो देते थे, लेते तो वो थे ही नहीं कभी। अब हम ये हमें बाद में पता चला कि वो लेते नहीं थे, वो पता नहीं उसको क्या करने के लिए लेते थे। तो इन्होंने उनको बोल दिया कि ऐसे ऐसे गुरुजी, अच्छा उन्होंने वापस भी कर दिया, वापस किया। उसके बाद उन्होंने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे हमें लगे कि वो हमसे गुस्सा है या क्या है। अच्छा, वो उसके बाद भारद्वाज साहब ने इनको उल्टा करना शुरू कर दिया। खैर उनका कसूर नहीं, कसूर इनका है, क्योंकि इनको भी इतना तो समझ होनी चाहिए थी कि ये आदमी मुझे गलत कर रहा है, वो हमें इन्होंने कुछ नहीं कहा तो मैं ऐसे उनको नहीं करना चाहिए था। अच्छा, मुझे इस चीज का पता ही नहीं था कि क्या हो रहा है। अच्छा, तो जिस दिन इन्होंने मुझे बोला तो मैंने कहा नहीं ऐसे तो नहीं होना चाहिए। तो ये चलता रहा, ये थोड़े पीछे हटने लग गए, और हो सकता क्योंकि हमारा टाइम खराब होना होना था या उस टाइम खराब नहीं हुआ था, उसके बाद भी गुरुजी ने हमें भारद्वाज साहब जाते रहे, हमें उन्होंने पीछे करते रहे। फिर ये पीछे, फिर उसमें इतने में गुरुजी वहां से चले गए चले गए तो लास्ट टाइम वो हमारे घर में पचासी में आए। हम पंचकूला शिफ्ट कर गए थे क्योंकि इंदिरा गांधी की डेथ हुई थी जब, तो हमने मोहाली से शिफ्ट कर लिया। और हम पंचकूला जिस टाइम आए थे तो मुझे याद है थो, थोड़ी सर्दियां शुरू हो गई तो गुरुजी ने ब्राउन सूट पहना हुआ था, कोको कोला शेड थी, तो एम्बेसडर में आए थे वो, और हमारे अंदर आए। अंदर आके तो मेरे तब उन्होंने कहते मेरे तब भी लोअर बैक में दर्द थी, तो तुम इनको बोलते मेरे को बोलते चम्मच लेके आ, चम्मच मैं लेके आई तो उन्होंने मुझे बेड पे उल्टा लटाया, उल्टा लटा के वो चम्मच वहां लगाया मेरे। बस वो लास्ट टच मुझे याद है उनकी कि भी वो तब हमारे घर आए और ऐसे करके गए वो। तो उसके बाद इन्होंने मुझे बताना गुरुजी चले गए है नहीं गुरुजी इधर। अच्छा, हमें कुछ पता भी नहीं चला पचासी के बाद। कभी कभार इनको किसी भारद्वाज साहब ने बोलना गुरुजी जलंधर है, गुरुजी फलान जगह फलान जगह। अच्छा, हमने इंटरेस्ट नहीं लिया क्योंकि हमारे अंदर नेगेटिविटी आ चुकी थी, हमने पूछना भी नहीं कि इंटरेस्ट है कि भी कहाँ गए गुरुजी। फिर उन्होंने हमें इतनी पीक पे पहुंचाया, इतने पीक पे, हमारा बिजनेस तो कोयले का बिजनेस था, तो इतने हमें अच्छे पे पहुंचाया कि भी हमारे घर में कोई कमी किसी चीज की नहीं रखी। यहाँ तक कि था कि हम तब तो इनकम टैक्स का भी समझ नहीं थी, इनकम टैक्स नहीं देते, तो जब कोयले का काम करते थे, जब हमारा रेक आता था तो हम पैसे जो थे वो कबर्ड में ऊपर में म्यानियों में रखने, मतलब इतने मनी फ्लो था। तो ऐसे चलता रहा चलता रहा चलता रहा। हमें गुरुजी को हम भूल चुके थे कि गुरुजी ने ऐसे किया था, ये थे तो मेहर उनकी, तो हमें समझ नहीं थी। तो ये चलता रहा। नाइन्टी वन नाइन्टी टू में हमने अपना घर बनाया।
तब भी हमें नहीं गुरुजी के बारे में पता चला। तो वहां से हमारा दो तीन साल यहाँ अच्छा चला। उसके बाद हमारा बैक गियर लगना शुरू हुआ पीक पे जाके बिजनेस में। अच्छा, इन्होंने मुझे नहीं बताया कि बैक गियर लग रहा है या चलता रहा चलता रहा, क्योंकि बिजनेस में ऐसे होता है कि जब रेक आता था तो कोयला लिमिट होती थी टाइम की कि भी इस टाइम में उठाना है रेलवे स्टेशन से। फिर कई बार सस्ता भी उठाना पड़ता था, कई बार ठीक रेट पे जो पहले उनकी डील हो जाती होगी वो बिक जाता होगा, मुझे समझ नहीं जाता उसकी। तो ऐसे चलता रहा और हम काफी ऊपर तक पहुंचे और नेम फेम सब कुछ दिया गुरुजी ने हमें। तो उसके बाद थोड़ा डाउनफॉल आनी शुरू होगी बिजनेस में। हमें समझ नहीं थी, ना ही इन्होंने हमें घर में कभी बताते थे कि क्या हो रहा है क्या नहीं। बस मुझे तो आता ही नजर आता था कि पैसा आ रहा है, रख दे इसको, इधर रख दे, उधर रख दे। तो मैं तो वही रखती थी, क्योंकि मेरा तो हेडेक नहीं थी कि मैं इंटरफेयर करती नहीं थी, ना मैं कभी जाती थी। मैंने अपने बच्चे ही पाले क्योंकि मैं टोटली हाउस वाइफ हूँ। तो मैं बच्चों को, मेरे बच्चे जाते थे स्कूल जाना, ट्यूशन करना, सब कुछ जो भी होता था सब मैं करती थी अपने घर का। तो छियानवे तक हमारा, तिरानवे फोर तक भी हमारा ठीक चला। उसके बाद हमने एक जगह काफी ज्यादा पैसा मतलब कोयला दे दिया, तो वहां पे साठ सत्तर लाख रुपया हमारा, साठ लाख रुपया फंसा फंसा फंसाया भी किसने, जो हमारे घर में डेली आते थे और सुबह की चाय उनकी हमारे घर में होती थी, मिस्टर शर्मा थे एक। तो उसने थोड़े से लालच की वजह से किसी और को बंदे को वो टेंडर का दे दिया और हमारी पेमेंट जो है रुकवा दी। रुकवा के देख, हमारा उस ऐसे टाइम में साठ लाख रुपया रुकना मायना रखवाता था। तो हमने बहुत कोशिश करी कि वो निकले निकले, उसने तो हमारे जो प्रूफ भी थे, बिल, इवन बिल तक उसने हमारे वहां से गायब करवा दिए और हम बहुत ज्यादा संकट में आ गए। बैंक की लिमिट थी हमारी, बैंक की लिमिट को हम हर महीने देना पड़ता था हमें, तो इंटरेस्ट चलो चलता रहा क्योंकि बाकी भी काम चल रहा था हमारा। इस इतने में वो हेल्ड अप हो गया पैसा, उससे हमारे काम फिर थोड़ा थोड़ा रुकना शुरू हो गया। जो लोग थे, लोगों ने भी कम, क्योंकि कई बार तो लोग टाइम से देते थे, कई बार नहीं, तो बिजनेस में ऐसे ही चलता था। तो छियानवे तक हमारा हमारा काम काफी जाके डाउन होना शुरू हो गया। छियानवे में हमारा डाउन हुआ। गुरुजी छियानवे में सेक्टर टू में ही पंचकूला में मिस्टर आहूजा है, जनरल आहूजा, उनके घर आए छह महीने के लिए और यहाँ सत्संग भी होने लगा। मुझे कुछ पता नहीं गुरुजी के बारे में।
कि गुरुजी वॉकिंग डिस्टेंस पे है हमारे जो उनका घर है, हमें कुछ नहीं पता था, ना ही मैं गई। और उल्टा हमारे घर में तो पता नहीं क्या क्या कुछ होने लगे नाइन्टी सिक्स में। वो कभी वो, वो कोई मरा हुआ जानवर किसने गिरा देना, कभी कुछ, हम हम उल्टे चक्करों में भी पड़ गए कि पता नहीं क्या। मैंने पूजा पाठ इतना करवाना शुरू कर दिया, हवन सारे दिन घर में हमारे हवन होना कि भी ग्रह खराब है, क्योंकि हम तो पंडित है तो ग्रहों को ही मानते थे। तो ये चलता रहा चलता रहा दो हजार एक तक। दो हजार एक में मेरी बड़ी बेटी की शादी हुई, तब भी इन्होंने हमें नहीं बताया कि हम तकलीफ में हैं। हमारी बड़ी बेटी की शादी हुई तो हमने शादी अपनी हैसियत के मतलब मुताबिक बहुत अच्छी करी। तो मैंने जो कुछ देना था सब कुछ ठीक ठाक से दिया। इसकी शादी जैसे ही इस इस लड़की की शादी हमारे घर से हुई, बिल्कुल ही डाउन, खत्म काम। और वो लड़की, वो बेटी चली गई हमारी। हो सकता उसका भाग्य हो कि भी बहुत अच्छा भाग्य था तो हम उसकी वजह से भी थे। जैसे वो बच्चा हमारे घर से गया और हमारा डाउनफॉल बहुत ज्यादा बुरा होना शुरू हो गया। यहाँ तक हो गया कि हमारा हमारा स्टाफ भी कम हो गया काफी, मनी फ्लो तो खैर खत्म ही हो रहा था और बैंक का प्रेशर होने शुरू हो गए कि वो दो हज़ार एक के बाद तो पैसे दो पैसे दो पैसे, हम टाइम से किश्त नहीं दे पा रहे थे। तो काम असम से भी चल रहा था हमारा, बंगाल से भी चलता था। मेरे को ज्यादा पता नहीं था कि भी हमारा काम, मैंने उसी तरह उसी तरीके से घर चलाती रही जैसे चलाती थी कि भी ये ठीक है। इतने में फिर थोड़ा थोड़ा आगे आगे पता लगना शुरू हो गया कि भी हम तकलीफ में आ रहे हैं। मैंने जो हमसे औरत कर सकती थी करा मैंने। तो इतने में बड़ी बेटी के बाद हमारा ऐसा भी हो गया था हालात कि भी हमें ये हो जाता था कि भी खाना क्या कैसे करेंगे हम। बड़ी छोटी बेटी मेरी बी डी एस एडमिशन हो गई थी इसकी, तो ये उसका भी खर्चा था, बाकी घर का भी खर्चा होता था। खैर चलता रहा थोड़ा बहुत। हमारे पास जमीन जमून अच्छी थी, एक पोल्ट्री फार्म भी था हमारा, उसमें पार्टनरशिप थी हमारी तीसरे नंबर की, तो हमने उसमें भी तीस पैंतीस लाख रुपया लगाया हुआ था। पर ये इन्होंने इसीलिए लगाया था कि भी हम अंडा मुंडा नहीं खाते, तो उनको बोला था हम नहीं जाएंगे उसमें, तो वो लोग ही जाते थे और उन्होंने जी भर के उसमें हेराफेरी करी बंदों ने। तो क्योंकि ये जाते नहीं थे, हमारा कोयले का बहुत अच्छा काम था। बीच में हमने फ्लोरिकल्चर भी किया, पर वो भी मैन पावर की वजह से हमारा इतना हमें नहीं दे पाया, तो क्योंकि हमारा मेन बिजनेस जो था कोयले का ही था, तो ये कोयले पे ही ध्यान देते थे। उस पर देते देते फिर जब ये डाउन होना शुरू हो गया और फिर हमारा बैंक का यहाँ तक आ गया कि भी फिर हमारे कोयले को एक बार आग लगी, स्टॉक था पड़ा हुआ तो उसको आग लगी और उसकी इंश्योरेंस की किस्त हमें, इंश्योरेंस थी वैसे हमारी बैंक की, पर वो बैंक ने अपने नाम से करवाई हुई थी, किस्त हम देते थे उसकी, पार्टी देती है किस्त, बैंक जो लोन देता है वो अपने नाम से उसका इंश्योरेंस होती है, तो वो इंश्योरेंस भी हो रखी थी, तो वो उसका कुछ नहीं हुआ। आग लगी तो हमारा सारा काम जो था, नहीं सॉरी, इसके पहले हमारे जब हम हमारा घर बना नाइन्टी वन में, तो हमारे घर में इनकम टैक्स की रेड पड़ी, इनकम टैक्स की रेड पड़ी। खैर उससे हमें काम तो बंद हुआ थोड़ा, पर मनी फ्लो फिर आहिस्ता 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 हमारा फिर वैसे ही हो गया कि भी इतना नहीं काम खराब हुआ जितना ये टू थाउजेंड वन के बाद हुआ। इसके बाद भी हमारा चलता रहा, रेड के बाद भी चलता रहा हमारा काम, पर थोड़ा फर्क तो पड़ा होगा मेरे को लगता है ये, पर इसके बाद ज्यादा खराब हुआ जब हमारा ये नाइन टू थाउजेंड टू के बाद, उसके बाद हमारा काम बहुत ऑलमोस्ट बहुत खराब हो गया। तीन में तो तीन के बाद तो हमारा बंद होने जैसा हो गया, और तो फिर लोगों को पता लग गया था कार इनके पास मनी फ्लो कम हो गया है, और बैंक ने प्रेशर डालना शुरू कर दिया कि हमें पैसे दो। अच्छा, हमारी जमीनें ठीक ठीक ठाक थी, हमारे पास चंडीगढ़ में भी थी, हिमाचल में भी है, और तब तो हरियाणा में वही पोल्ट्री फार्म था, तो हमने सोचा कि चलो हिमाचल की जमीनें काफी है तो वहां की हम थोड़ा सेल आउट उसको सेल करके हम बैंक की जो ज्यादा तकलीफ वाला लोन है हम उसको वापस कर देते हैं। लोगों को वहां भी ये पता लग गया कि ये आदमी जरूरत में है। जो आदमी जो जमीन हमारी करोड़ों की लाख बताते थे, उसकी जो लाखों की थी उसकी हजार बताते थे, तो फिर भी हमने कुछ जमीन बेची और फिर हमने कुछ हमारी रह गई उसमें से, उससे भी हमारा पर्पस सॉल्व नहीं हुआ क्योंकि हमने दो करोड़ बैंक को देना था। तो जो हमारी चंडीगढ़ की जमीन थी उसका तो हम ये कहते थे कि भी आज वो छह सात करोड़ की जमीन है, तब हम सोचते कि ये सेवेंटी लाख में, हमने सिक्सटी लाख में भी हमने जोर लगाया कि कोई बंदा हमारी खरीद ले, किसी ने नहीं खरीदी वो जमीन। खैर वो गुरुजी ने कुछ और ही सोचा हुआ था उसका। दो हज़ार पाँच में बेटी की मेरी की डिग्री पूरी हुई, तो लास्ट ईयर जब इसका था तो किसी ने बताया कि हमारे रिश्तेदार भी थे, इसके एक क्लास फेलो हुई, तो लिपिका हमारे उस कॉलेज में गुरुजी कोई आ रहे हैं दिल्ली से, तू चल वहां पे। अच्छा, तो हमने इसने कहा मैंने नहीं जाना, मैंने क्योंकि हम बहुत मैं बहुत घूम चुकी थी पंडितों के पीछे, जादू वालों के भी पीछे, साहब को पता नहीं हमने क्या क्या कुछ करवाया था, कुछ हमें फर्क ही नहीं पड़ रहा था। तो इसने मना कर दिया मैंने नहीं जाना। फिर वो चंडीगढ़ क्लब में आए, लेक क्लब में आए, तो उसमें लड़की ने बोला चल यहाँ आए गुरुजी, तब भी मैं नहीं गई। अच्छा, फिर वो लड़का हमारा दूर उसको ही हमारी तकलीफ का पता था। फिर उसने कहा आंटी आप ना दिल्ली चलो, दिल्ली गुरुजी है, वो आपकी तकलीफ दूर करेंगे। अच्छा, मैंने उसको बोला हमारी तकलीफ किसी ने नहीं दूर करनी, तू रहने दे। तो फिर उसने खैर रोज हमारे आना शुरू कर दिया कि नहीं आंटी चलो, वो गुरुजी भेज रहे थे उसको। तो फिर मैंने एक दिन उनको कहा कि भी ऐसे ऐसे पंकज बोल रहा है, तो मैं ये गौतम जो पंकज गौतम आपके पास अभी कर रहे हैं, संगत करते हैं, उनकी बात कर रही हूँ मैं। तो उसने रोज आता था, वो महीना डेढ़ महीना हमारे घर डेली आता रहा नालागढ़ से, यहाँ से एक घंटे का रन था। वो बेचारा बच्चा हमारे पास डेली आता रहा बताने के लिए, कन्विंस करने के लिए कि भी आप चलो गुरुजी के पास। अच्छा, फिर खैर ये मान गए कि भी चलो अपना ड्राइवर लेके जाना, तुम लोग जाओ। मैं गुरुजी के पास जिस दिन मैं गई, अक्टूबर में हम लोग गए, तो दो हज़ार पाँच की बात है। जैसे ही मैंने एम्पायर स्टेट में लॉबी में एंटर किया तो वहां पे गुरुजी की फोटो देखी मैंने। अच्छा, गुरुजी की फोटो देखी, मेरा तो दिमाग खराब। मैं क्या भी इनको तो मैं मिली हुई हूँ, बस फर्क यही है कि तब इनके बाल थे, अब बाल नहीं है। मैं क्या, तो फिर ये पंकज बोलता नहीं आंटी आप चुप रहो। थोड़ा सा आगे स्टेप लिया तो वहां जहाँ गुरुजी बैठते थे किचन के ऊपर में, वो उसी पे बैठे थे। हम पौने सात सात बजे पहुंच के तो उन लोगों ने मत्था टेका गुरुजी का, गुरुजी के मैंने भी टेका, मेरी बेटी ने भी टेका। तो मैं जैसे नीचे मैं टेक लगा के बैठी तो मेरे को बोलता तू तो तू तो मैंने पहले मिली नहीं। मैं कहा हाँ गुरुजी छत्तीस सेक्टर अस्सी मिले सी। मैं उठी, क्या दिमाग में चिट्टी बैठ जा। अच्छा, मेरे को और भी गुस्सा आ गया भी मेरे को क्या बोल रहे हैं गुरुजी ये। तो मैं क्या इतनी मुश्किल से मैं उनसे पूछ के भी आई और हम लोग आए भी और उन्होंने ये बोल दिया। फिर खैर मैं बैठ गई, मेरे को गुस्सा तो आया, बेटी को बहुत बुरा लगा कि भी ऐसे बोला मम्मी को भी हम इतने परेशान हैं और इन्होंने ऐसे बोला। उस दिन फिर पूछते रहे कौन है कौन है, बेटी थी मेरे साथ, ये कौन है? मैं कहा जी बेटी मेरी एक ही कर दी है। मैं कहा जी बी डी एस, ये भी बत्ती दंदा सर्वनाश कर दी है। बी डी एस इस तरह ही कहते थे कि भी बत्ती दंदा का सर्वनाश। तो मेरे को कहते ये तो तेरी भैन लगदी, बेटी तो तेरी लगदी नहीं। मैं कहा नहीं जी बेटी है मेरी। अच्छा, उस दिन उन्होंने ज्यादा बात हमसे वहां नहीं करी। तो हम गुरुजी तो उसमें आगे गद्दी पे आगे गद्दी पे आए तो हम बैठे थे वहां पे, ये लगी थी, शब्द लगे थे, तो जहां शब्द लगते थे वहीं पे हम लोग बैठे थे। सरदार जी थे कोई पता नहीं कौन थे, वो लगा रहे थे। इतने में मेनका गांधी आई तो उन्होंने क्या किया, वो शब्द जो लगे हुए थे वो बदले, लट्ठे के चादर लगा दी।
अच्छा ये बच्चे थी, ये बेटी थी, तो बोलती दिखाओ ये देखो, कहती है कोई गुरुजी वाला माहौल है, चलो मम्मी उठ जाओ बस यहाँ से, हमने नहीं बैठना। तो हमारे साथ ही मुफ्ती मोहम्मद वो जो अभी चीफ मिनिस्टर थी पहले, वो बैठी थी। हमने सोचा पता नहीं कहाँ देखा इस औरत को, तो ये बोलती वो जे एंड के की जो चीफ मिनिस्टर वो है। अच्छा मैंने कहा बड़े बड़े लोग आने लगे अब तो गुरुजी के पास। तो मैं अपने मन में सोच रही, तो हमने ज्यादा मुंह करके नहीं बैठे गुरुजी की तरफ, पीठ करके बैठ के, और थोड़ी सी पीठ करके बैठ गए। तो जो डॉक्टर था लड़का वो भी गया था हमारे साथ में एक, वो बोलता, तो गुरुजी ने हमें बुलाया, हाथ से बुलवाया। तो मेरे को वो बोलता आंटी गुरुजी बुला रहे हैं। ये बोलते मैंने जाना नहीं, गुरुजी बुला रहे हैं। तो मैंने उसने दो बार कहा, वो बोलता मैम आप जाओ। ये बोलती मैंने नहीं जाना मम्मी, मैंने नहीं जाना। जब हमने मत्था टेका था तो मैंने बोला, जब उन्होंने पूछा था ये तेरी की, की लग दी, मैं कहा जी बेटी है। मैं कहने की, मैं कहा जी बी डी एस बी डी एस कर ली है। मैं क्या इसने, मैं क्या इन्हें प्रैक्टिस करनी है गुरुजी आशीर्वाद हो। कहने उस टाइम में कहने कहने आशीर्वाद है इसदे कोल, चलो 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 चलो। तो जिस टाइम कहने ब्याह कर कुड़ी दा, मैं क्या ब्याह कर, मैं अपने मन में सोचूं हमें क्या तकलीफ है, गुरुजी बोलते ब्याह कर कुड़ी दा, असी कित्थों, मैं क्या ब्याह कहाँ से कर लेंगे हम लोग इसका। तो फिर जब हम उठे तो उसने लड़कों ने बोला, बोले मैम आप जाओ। वो लड़के मुझे बोलता आंटी आप जाओ, गुरुजी बुरा मानेंगे, वो इतनी बार बुला चुके, आप जाओ। हमने क्या किया, हम फिर गए वहां गुरुजी के पास गए, हमने फिर मैंने वही रिपीट किया, गुरुजी इसने बाहर जाना है, ये अब इसको आशीर्वाद। फिर फिर मेरे को उससे जोर से बोले आशीर्वाद है इसके को, चलो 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 ब्याह कर कुड़ी दा। दूसरी बार उन्होंने फिर यही कहा। अच्छा तब तो मुझे समझ नहीं थी कि भी क्या कह रहे हैं। खैर जी उसके बाद आके मत्था टेका, जब हमने लंगर किया, लंगर करके मत्था टेका, फिर उन्होंने उस दिन ये कहते हैं, कहते ये पहले बच्चों को बोलते थे जो जो बच्चे बद्दी से जाते थे चलो बद्दी वाले, उस दिन बोलते चलो पंचकूले वाले। खाना हमने जैसे लंगर किया तो बोलते चलो पंचकूले वाले। खैर हम उठे, हम जब आए तो दो महीने बैठे थे हम दोनों माँ बेटी तो स्पेशली। तो जब हम गाड़ी में भी बैठे बड़ी बेमन से आए और बड़ी दिमाग खराब हुआ उस दिन हमारा। तो हम सारे रास्ते बोलते आए भी हमें क्यों लाए तुम लोग यहाँ, हमने इनको तो मिली हुए थे, हमने ये किया वो किया जी, अपना दिमाग बकवास अपनी जो हमारे दिमाग में थी फतूर मैंने भरा हुआ था वो उनको बो, बोलती रही मैं। तो मैं क्या मैंने नहीं आज के बाद आना। अच्छा उस बच्चों को हमने साथ जिनको लिया था, एक को डिफरेंट सेक्टर में उतारना था, एक बच्चे को उतारा, दूसरे को जब हमने उतारा उसको बस स्टैंड उतारना था, क्योंकि एक गौतम था वो, इसको उतारना था तो इसने नालागढ़ जाना था। तो सुबह हम पहुंचे साढ़े चार पांच बजे चंडीगढ़ में। तो जैसे ही हम पहुंचे उसको बच्चे को उतारा, पंकज को, क्लच वायर टूटी गाड़ी की, पता नहीं, हाँ क्लच वायर ही थी तो टूटी, और ड्राइवर बोलता जी इसकी तो वायर टूट गई है तो चलेगी नहीं गाड़ी। हमारे पास पीजो थी तब गाड़ी। तो मैं क्या फिर अब क्या करें, सर्दियां शुरू होने वाली, सुबह सुबह में तो थी सर्दी थी उस दिन भी।
तो हमने, मेरे पास तो मोबाइल भी नहीं उस दिन था, तो उसको ड्राइवर को पूछा तेरे पास मोबाइल है? कहता हाँ। हमने घर में फोन किया तो उनको बोला ऐसे ऐसे गाड़ी का ये वायर टूट के, तो हम क्या कहते आप लोग ऐसा करो ऑटो करके आ जाओ, मैं आता हूँ गाड़ी देखता हूँ क्या हुआ। हम लोग ऑटो से दोनों माँ बेटी घर आई और वहीं से मुझे बुखार चढ़ा हुआ था। बस स्टैंड से जब मैं उतरी तो मुझे बहुत ठंड लगी और वो बुखार मेरा पंद्रह दिन नहीं उतरा था। हमें वहां से छोटा सा स्वरूप भी दिया था गुरुजी का, तो मैंने बड़े बेमन से आके अपने यहाँ पे कहीं पे भी रख दिया उसको और इनको आते ही बताया मैं कि वही गुरुजी है जोड़े सानू छत्तीस सेक्टर मिले सी। कहते अच्छा फिर क्यों गए सी? मैं कहा जी गए थे, चलो गए थे जी। तो फिर कुछ और भी बोला होगा हमने, थोड़ा कुछ बोला होगा उस दिन। तो तो ऐसे चलता रहा दस पंद्रह दिन। बेटी ने क्लिनिक खोली हुई थी तब, छोटी सी जगह में थी पर क्लिनिक थी। तो इसने भी उल्टा सीधा बोला, मैंने भी, मैंने क्यों गई क्यों गई। तो फिर इसने जब मेरा बुखार नहीं उतरा था तो कहती एक दिन बैठी बैठी अगली क्लिनिक से आई तो बोलती मम्मी जो हम गुरुजी को कहते हैं कि गुरुजी में कुछ नहीं है, हम क्यों गए, तो बोलती हो सकता है उनमें बहुत पावर हो और उनसे माफी मांग लो आप। मेरे भी मैंने भी यही सोचा, मैं कि भी हो सकता है यही हो, तो मैंने चोरी से उनसे माफी मांगी गुरुजी से। मैं कहा गुरुजी आप तो गुरु हैं, तब भी मैंने ये नहीं बोला कि आप सब शिव स्वरूप है या कुछ भी है, तब तो पता नहीं था ना। तो मैं क्या माफ कर दो मुझे, मैं तो इंसान हूँ, अगर मेरे मुझसे मुंह से कुछ निकल गया तो प्लीज हमें माफ कर दो। अच्छा खैर मेरा बुखार उतरा जी उस दिन से। बुखार उतरा तो लड़का तब भी हमारे घर आता रहा पंकज, रोज कन्विंस करने। अच्छा इसके पापा ने उसको गुस्सा करना, तू क्यों आता है, तू गुरु, तू गुरु जी का तू चमचा उनका, तू ये है वो है, पता नहीं क्या क्या बोला इन्होंने उनको, तू चला जा। उसने बच्चे ने नहीं जाना, उसने दिल्ली से जो प्रसाद मिला वो भी लाके हमें देना जरा सा भी। वहां पे उनके यहाँ बद्दी में पूर्णमासी को संगत करते थे वो लोग, गुरु जी की बच्चे थे, तो उन्होंने वहां पे हलवा प्रसाद बनाना पूर्णमासी को, तो उस बच्चे ने पूर्णमासी को मुझे प्रसाद हमें लाके देना कि आंटी आप ये लो। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हमारे अंदर इसने बेटी ने गुरुजी के स्केच बनाने शुरू करे क्लिनिक में बैठ के। जब इसके पास टाइम होना तो इसने, इसने गुरुजी के स्केच बनाने। एक बार वो पंकज लाया था इसके पास, अनकम्प्लीट था उसका स्केच। तो जब पहली बार इसने गुरुजी की आंखें देखी थी तो बोलती भैया मैंने ना इनको कहीं देखा है, मैंने इस इंसान को कहीं देखा। तब हम गए भी नहीं थे गुरुजी के पास दोबारा से। तो फिर इसने पता नहीं इसके मन में क्या है, इसने वो स्केच बनाने शुरू किए और दस ग्यारह क्या बारह स्केच बनाए थे इसने गुरुजी के। ये तो साइंस स्टूडेंट थी, फिर भी इसने वो स्केच पूरे किए और अच्छे अच्छे बनाती थी, बिना देख मतलब देखती थी खाली, ड्रॉ ड्रू कुछ नहीं करती थी, ऐसे बनाती थी बहुत अच्छे। इसके स्केच बने हुए बद्दी मंदिर में भी लगे हुए थे, मेरे पास मेरे गुरुजी के मंदिर में भी अभी भी लगा हुआ है। तो हमारे में आस्था आनी शुरू हो गई, आस्था है।
क्या हो गया क्या हो गया आस्था आनी शुरू हो गई। तो फिर हमने पंकज से अपनी मतलब डिस्कस करना शुरू कर लिया कि भी हमें जाना है या क्या है। तो फिर ऐसे बीच में बेटी के रिश्ते की बातें होने लगी। बड़ी की तो हो गई थी शादी, तो अब ये सोचते थे कि चल हालात खराब है, पर बेटी कहती थी मैंने बाहर जाना बाहर जाना। तो शादी की बात चली तो किसी कुलीग ने इसने बोला तू ऐसा कर, तू बाहर जाना चाहती है तो तू शादी करके जा बाहर, भी तेरे को चिंता भी नहीं रहेगी और तू आराम से भी रहेगी और मम्मी मम्मी पापा को भी चिंता नहीं रहेगी। हमने भी सोचा चलो ठीक है। मैंने दो तीन बार पे, पेपर में ऐड दी और उस पर लिख दिया कि हमने नो डॉरी, कोई जिसको बिना डॉरी के हो इंटरेस्टेड हो वही हमें लेटर डालना। अच्छा, ऐसे लेटर आए भी काफी भी आए, इंटरकास्ट ज्यादा आए, तो हमें तब इंटरकास्ट हमें ये लगता था कि भी नहीं, हमने इंटरकास्ट में शादी नहीं करनी क्योंकि हम पंडित हैं। तो फिर एक एक ऐसा भी ऑफर आई थी हमें कि वो लड़का एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट था हिमाचल में, और पर बाद में दो तीन महीने उनकी कोई रिस्पॉन्स हमें नहीं आया। तब हम गुरुजी के पास एक बार जा चुके थे। एक बार जाने के बाद फिर उन लोगों का दो तीन महीने के बाद उसके लड़के के मामा का फोन आया कि भाई आपकी बेटी के कुछ बात हो गई है, शादी हो गई। मैं क्या नहीं जी अभी तो नहीं हुई। बोलते अच्छा आप इंटरेस्टेड है? मैं क्या हाँ है। तो बोलते आप ऐसा करो इस नंबर पे फोन करो, ये लड़के की माँ है, आप उससे बात कर लो। वो मेरी बहन है, मैं उसका भाई हूँ, तो उनके घर में किसी की डेथ हो गई थी तो इसलिए उन्होंने बात नहीं आगे चलाई, आप उनसे बात कर लो। तो फिर हमने वही बात, मैंने उसकी मम्मी से बात करी तो वो बोलती जी आप ऐसा करो लड़की की फोटो हमें भेज दो। मैंने बेटी की फोटो उस, उनको कहते, मैं क्या जी कोरियर कर दे, कहते नहीं कोरियर, वो अपर हिमाचल था, वो बोलती नहीं जी कोरियर हो सकता लेट फेट मिले, आप ऐसा करो उसको स्पीड पोस्ट से कर दो। मैंने स्पीड पोस्ट से करी, फोटो उनके पास पहुंची तो बोलती कि भी हमें लड़की तो पसंद है पर आप ऐसा करो शिमला आ जाओ। तो मैंने उनको क्या बोलती हूँ, मैं कहा जी मैं तो हिली एरिया में आ नहीं पाती क्योंकि मेरे को तो उल्टी आती है, मैं, मैं तो नहीं आ पाऊंगी शिमला। मैं उनको आगे से यही बोलती हूँ। तो वो बोलते हैं आगे से, कहती ठीक है हम शिम, हम आप शिमला नहीं आएंगे आ, आ सकते तो हम पंचकुला आते हैं। वो आगे संडे को वो लोग आए, लड़का भी आया, उसका मामा आया, मामी आई, तो उनको वो पस, ये पसंद थी तो उन्होंने बोला जी थोड़ी दूर में जाके बोलते हैं हमें पसंद है और ये बात हमारी पक्की है। तो हम क्या बोल, ये क्या बोलती इसकी बात, ये क्या बोलती बेटी, उनसे बात करी तो उस लड़के ने बोला, इन्होंने हमें ये था कोई शराब वाला ना हो क्योंकि नॉन वेज हम नहीं खाते, ड्रिंक हम नहीं करते, तो कोई ऐसा हो तो वो ज्यादा अच्छा। तो इसने पूछा होगा कि भाई आप ऐसा करते, तो लड़के ने बोला मैं हाँ मैं ड्रिंक भी करता हूँ, मैं नॉन वेज भी खाता हूँ। तो इसने बोला मम्मी ऐसे ऐसे खाता भी हमने तो नहीं करना।
तो फिर उन्होंने बोला जी हमें पसंद है आप लो। तो इसके पापा बोलते भी ऐसे ऐसे लड़के नहीं मिलते, अच्छी पोस्ट है, गवर्नमेंट जॉब है, तहसीलदार है, तो हमने ये कर दो। तो ये फिर ये बोलते अच्छा मैं गुरुजी से, तब गुरुजी के पास आस्था से नहीं गए थे पर हमारे अंदर आस्था आ गई थी। तो बोलते मैंने पहले गुरुजी से पूछती हूँ कि भी ऐसे ऐसे कर ले। तो मेरे को भी दिमाग में हुआ बात के भी ठीक है, पूछेंगे गुरुजी से, जब आप जाएंगे गुरुजी के पास गुरुजी से पूछ लेते हैं कि भी ऐसे ऐसे कर दें। तो मैंने वो पंकज को ही बोला, मैं कहा बच्चे ऐसे करना तू ना किसी, उसने बोला बोला आंटी आप ना दोनों की फोटो गुरुजी के पास भेज दो, अगर आप नहीं जा पा सकते तो मेरे मेरे फोटो दो तो मैं उनको गुरुजी को दिखाऊंगा। मैंने क्या करा, वो लड़के को बोला कि मैं कहा बेटा आप अपनी फोटो मुझे भेज सकते? कहते हाँ भेज देता हूँ जी। उसने मुझे फोटो भेजी, मैंने दोनों बच्चों की फोटो पंकज के पास भेजी। पंकज दिल्ली लेके फोटो गया एम्पायर स्टेट। तो मेरे को बोलता अच्छा मैं उधर, वो लड़का बोलता तो मेरे को आप गुरुजी का एड्रेस दे दो, मैं उनके पास मिल लेता हूँ, मैं भी जाता हूँ, मैं भी मत्था टेक के आता हूँ। तो क्या नाम है उनका, नाम मेरे को तो पता था उनका क्या नाम है, पर हमने कहा नहीं नहीं उनका नाम वहां नहीं लेते। तो बोलते आप नाम नहीं बताएंगे तो फिर कैसे हमें पता चलेगा। खैर मैंने उनको नाम अनऑफिशियली बताया, मैं कहा उनको इस नाम से कोई नहीं जानता होगा, गुरुजी के नाम से जानते हैं। तो उ, उसके मामा वहां रहते थे, तो वो अपने मामा वो लड़का वहां चला गया मामा के बेटे को लेके साथ गुरुजी के उस, उसी दिन सेम डे पहुंचा वो भी। और वो पहुंचे दस बजे। दस बजे नीचे में कोई जगह नहीं थी, तो मेरे को पंकज ने उसने पंकज ने जाके बोला मैं देखूंगा लड़के को गुरुजी क्या कहते हैं। पंकज को उस दिन चौहान आंटी भी थी साथ में, तो उसको बोला कि भी चलो चल चल पुरानी संगत ऊपर चल लो, उनको ऊपर चढ़ा दिया। और ये लड़का जब पहुंचा वहां पे दस बजे, तो जहां गुरुजी बैठे थे उनके इर्द गिर्द कहीं दो जगह खाली, या तो कोई लंगर करके उठ गया होगा, ये तो गुरुजी जानते हैं। इनको दोनों को वहीं पे जगह मिल गई, ये बैठ गए। अच्छा इसको कोने वाली जगह मिली, इसको लंगर भी दो बार मिला। जब इसने मत्था टेका तो गुरुजी ने जैसे हाथ से इशारा करते थे, जा जा ऐश कर ऐश कर, कहा या कहा ये ये मुझे नहीं पता, पर उसको भी समझ नहीं थी लड़के को भी तब भी। तो उसने बोला जी मैं मंदिर मैं जाके आया हूँ, मंदिर मेरे को फोन किया कि ऐसे ऐसे गुरुजी के दर्शन किए मैंने। अच्छा उसकी उस दिन आ, मास्टर जी के बेटे जो माता जी रहती थी, अम्मा जी गुरुजी के यहाँ एम्पायर स्टेट में, उनके बेटे टीचर हो गए, मैं देखा तो मैंने है, तो वो उस इनको बाहर मिल गए। तो उन्होंने ऐसे पूछ रहे थे नाम से गुरुजी के, वो बोलता ऐसे नाम नहीं लेते यहाँ पे कोई, कहाँ दूर कहाँ से आए हो तुम लोग? तो तो ये बोलते जी हम शिमला से आए हैं, आ, हमें तो फिर ऐसे कुछ नहीं पता। बोलते नाम नहीं गुरुजी का लेते इधर, क्या करना तुमने? बोलते हमने गुरुजी के दर्शन करने भी, हमने जाना उनके पास। तो वो खैर ले गए, कहते कहाँ से आए? कहते शिमला से आए हैं, इसने बोला होगा मैं तहसीलदार हूँ या क्या है। उन्होंने पता नहीं, जिस दिन मैं गुरुजी के पास आस्था से गई थी, मुड़ के जब मैं उनसे वो फोटो दिखाई, उसने पंकज ने दिखाई, तो उसको फोटो देख के वो बोलते हैं मैं कोई मैट्रिमोनियल थोड़ी खोलिया। अच्छा, उस दिन इसका ये लास्ट स्केच बना रही थी, तो वो भी पंकज ले गया, गौतम लेके गया, तो गुरुजी को दिखाया उस दिन, उस दिन फर्स्ट डे के भी गुरुजी ये ना वशिष्ठ अंकल की लड़की है, बेटी है, ये उसने आपके स्केच बनाए हैं। कहते हाँ वशिष्ठ कोले वाला हैगा, कोले वाला, कि हाँ जी उन्होंने दी बेटी ने। कि कहते हैं उनकी कान की तरफ करके बोलते हैं कि उन कुड़ी नु कह दो कि ऐसी चीजा होर नहीं बनाई दियां। अच्छा, उसने और फिर उसने बोला बोला गुरुजी ये फोटो आंटी ने भेजी है कि भी ये लड़का देखा है ऐसे ऐसे। जब बोला उन्होंने तो बोलते एक कुड़ी नु लेके आओ थे। अच्छा, उस बच्चे ने मुझे बाहर से लंगर करके फोन किया, आंटी ऐसे ऐसे गुरुजी ने बोला। अच्छा, फिर हमें ये पड़ गया, मैं फिर जाएंगे। खैर इन्होंने उनसे पूछा हमने फिर से पापा से, फिर हम गए ड्राइवर के साथ। तब उस दिन मैं आस्था से गई, जब मैंने मत्था टेका तो उस दिन गुरुजी के पास चटर्जी थे, मिस्टर पता नहीं कोई और थे, तो हम कई जने हो गए थे पहले गद्दी पे बैठने से पहले। तो मत्था टेका हमने, वहीं बैठे थे किचन के आगे को, तो वही पूछा उन्होंने गुरुजी ने, ये कौन है, ये कौन है, ये कौन है। अच्छा, बेटी मेरी पहली बार जब यहाँ के मिस्टर चौहान आंटी है, शायद आप लोग जानते होंगे, क्योंकि जो सुधा आंटी थी उनकी भाभी की सगी बहन है चौहान आंटी। तो वो चौहान आंटी ने भी गुरुजी का बना खाना, बना बनी चटनी, बना सब कुछ खाया हुआ है। चौहान आंटी भी बहुत जाती थी गुरुजी के पास। तो उनके घर में गुरुजी के जोड़े थे। हम दोनों जने पहली बार गुरुजी इनके यहाँ गए, चौहान साहब के यहाँ, तो उन्होंने हमें जोड़ो जोड़े के दिखाए, जोड़े दिखाए। जिस टाइम मंदिर से वो जोड़े निकाल के लाए, उन्होंने हमें जोड़े दिए और जोड़ों में से इतना फ्रेग्रेंस आ रही थी। तो मेरी बेटी ने जोड़े उनके माथे पे लगा के, मेरे को लगता है पांच छह मिनट, मतलब पांच मिनट तो छोड़े नहीं उन्होंने इसमें, और उस पर इतनी रोई है उनकी खुशबू लेके कि भी पता नहीं इसको क्या हुआ कि भी रोए। अच्छा, जिस दिन मैं वहां गुरुजी के पास फिर गई शादी की बात करने, तो उस दिन भी ये बेटी, हम नीचे बैठे थे गुरुजी के पास, वो मिस्टर चटर्जी थे या कोई डॉक्टर थे जो संगत कर रहे थे, तो क्या चलो संगत सुनो तुसी। मेरे को उन्होंने उठा के बोला तो कित्थे रहंदी आजकल? मैं उठ के गई, तो मिस्टर पुनीत, डॉक्टर पुनीत है, तो वो गए उनके पास, उन्होंने अपने बच्चे का नामकरण करवाना था उससे, उन्होंने वो वो खड़े थे गुरुजी के पास। फिर को मेरे को भी गुरुजी ने पूछा, तो मैं भी खड़ी होकर उनको बोलती, और मैं गुरुजी से डरती थी, मेरे जबान खुलती नहीं थी उनके सामने। वहां पे खुली तो मेरे को बोलते कित्थे रहंदे, मैंने अपना सेक्टर भी गलत बता दिया उनको कि भी हम सेक्टर चार में गुरुजी। वो कहता पुनीत कहता आंटी नहीं दो में रहते हैं आप लोग। मैं क्या हाँ गुरुजी दो में रहते हैं। तो फिर बड़ी छोटी बेटी का की नाम, बड़ी बेटी का की नाम, उनको पता था इनकी दो बेटियां। तो कोयले की दलाली में मुंह काला मेरे को बोलते। तो मैं क्या इनको ये भी, खैर हमें तो तब ये नहीं था, ये तो उनको तो जाने जाते, उनको तो सब चीज पता थी कि भी क्या है क्या नहीं है। तो फिर मैंने उनको बोला गुरुजी ऐसे ऐसे हमारे पे लोन है बहुत सारा, बैंक का देना है, हमारी जमीनें है, ऐसे जमीनें हमारी बिक नहीं रही, और जो जमीन इतने की होती है वो लोग इतना करते, कहाँ कहाँ जमीन है, तो कितने जमीन थोड़ी? मैं कहा जी हिमाचल में भी है, चंडीगढ़ च भी है, तो हिमाचल च कित्थे? मैं कहा जी नालागढ़। चलो किन्ने पैसे चाਹੁੰਦੇ तुसी? मैं कहा गुरु जी जिन्ने तुसी दवा दियो। वो मेरे को बोलते मैं क्या चाहता जिन्ने तुसी दसो क्या रेट चाहते? मैं कहा जी मेरे को इतना तो नहीं ज्यादा पता, चलो मैं कुछ करवांदे आ कुछ उत्थे दा थुआडा, तां बकवांदे थुआडी जमीन नूं। तां मैं कहा इस तरह कुड़ी दे रिश्ते दी गल भी हैगी है, तां करो करो कुड़ी दा रिश्ता। मैं कहा जी मुंडे दा फादर तां साडे वर्गा ही है, मुंडा ये करदा है। मैनू कहंदे तैनू मुंडा शरीफ चाहिए, कहंदे बस उनकी इंडिकेशन इतनी थी। हमने लंगर किया तो मुझे लड़का बोलते, कोई बोलते बोलते गुरुजी ने अभी तेरी मतलब हम भी नहीं आंटी अभी आपको भरी, फिर से पूछो <coughs> लंगर के बाद बोलते। अच्छा मैं उनको बोलूं भैया मेरी हिम्मत नहीं है गुरुजी के पास मुड़ के जाने की, क्योंकि गुरुजी गुस्सा कर देते हैं फिर। तो पुनीत मुझे बोलता है तो कि भी आंटी मैंने मैंने जब मेरी एंगेजमेंट होनी थी तो मैंने भी दो तीन बार पूछा था उनसे, गुरुजी से। अच्छा मैंने कहा ठीक है भैया बेटे तू बोल रहा तो मैं जाती हूँ। मैं गुरुजी गद्दी पे ही बैठे थे तो मैं गई लंगर, हमने हाथ जोड़ के दूर खड़ी होगी। मैं क्या गुरुजी बच्चों का की करा? मेरे को देखे कहते ब्लेस करता हो की चाहती तू। मैं उसी समय वापस आ गई और बच्चों को बोला ऐसे ऐसे। तो मेरे को पुनीत बोलता आंटी उनकी हाँ है। तो फिर हम रास्ते में आ रहे थे, लड़के का फोन आया भी क्या कहा गुरुजी ने? तो मैंने बोला गुरुजी ने बेटा ऐसे ऐसे कहा, उनकी इंडिकेशन है। अच्छा मुझे मैंने मैंने तब उनकी कुंडली मिलाई थी, कुंडली में थोड़ी सी गड़बड़ होती थी जिसकी वजह से हमें थोड़ी वो आती थी कि नहीं हमने करना नहीं है। तो फिर हमने फिर मैं जब गुरुजी ने बोल दिया ना, फिर हमने सोचा हमने ठीक है हम करेंगे। तो ये मार्च मार्च की बात है टू थाउजेंड सेवन की, नहीं फाइव में तो हम गए थे, फाइव की सिक्स की बात है। फाइव में गुरुजी एक हफ्ते के बाद ही जब हम आस्था से गए तो गुरुजी बैंकेट सोही में आए, ए, किसी के बच्चे की शादी की रिसेप्शन थी वहां पे। वहां पे गुरुजी ने जब हम गए तो वहां इस मेरी छोटी बेटी ने वहां सारी डेकोरेशन जो थी वो क्योंकि कॉलेज वाले कर रहे थे तो उनको ड्यूटी लगी थी, सेवा मिली थी उनको।
तो इसको बुलाया उन्होंने लिपिका को कि लिपिका तू आके कर, इसने करी सारी वहां पे। तो उस दिन हमने गुरुजी को जी भर के देखा, दोनों बेटियों ने, मैंने। अच्छा, जब मैं, उन्होंने मुझे दिल्ली में पूछा था बड़ी बेटी कित्थे ब्याही है, मैं क्या इस तरह से करनाल ब्याही, की है तो ससुर दा नां ये भी दसिया। मैं कहा जी वो डी I ji retire हुए हैं, की नां उन्होंने, मैं कहा जी आर के वशिष्ठ। तो जिस टाइम वो एक हफ्ते के बाद गए तो मेरी बेटी, बड़ी बेटी वहीं गद्दी के पास बैठी थी जहां उनको बिठाया था, तो उसकी पीठ पे हाथ रख के चढ़े गुरुजी और बोलते ए ए डी I जी दी नूह है। मैनू कहंदे, मैं क्या गुरुजी ये, ये ना कहते नहीं वशिष्ठ की वशिष्ठ दी नूह है। मैनू कहंदे वशिष्ठ दी नूह है। मैं क्या नहीं जी उन्होंने बड़ी बेटी, क्योंकि हम भी वशिष्ठ है और ये लोग भी वशिष्ठ है, पर हम चंदन वशिष्ठ है, कोई और वशिष्ठ है। तो मैं क्या नहीं जी उनकी बड़ी बेटी। उन्होंने दूसरी बार फिर कहा वशिष्ठ की बड़ी बे, ये ये बहू है, नूह है। मैं क्या नहीं जी ये बड़ी बेटी। फिर कहते ये डी I जी दी नूह है। मैं कहा हाँ जी गुरु जी। फिर तब उनको मतलब उनको ये खैर उनको तो सारी चीजें पता थी कि हमें तो ये लगता था कि ये एक हफ्ते की बात उनको याद है। तो उसके बाद हमने, मेरी आस्था हमारी बहुत बढ़नी शुरू हो गई। खैर फिर उन्होंने, हमने वहां पे रिश्ता किया, वो लड़का बहुत अच्छा है, वो आज एस डी एम है, हिमाचल कैडर में का है, और उनकी कृपा से वो बहुत अच्छा है। तो बेटी मेरी की शादी हो गई, छोटी की भी, और हमने बिना दहेज के शादी करी, कोई दहेज उन्होंने नहीं लिया हमसे। बेटी शिफ्ट कर गई यहाँ से, क्लिनिक भी वाइंड अप करके अपने ससुराल जहाँ था वहां चली गई। इसको वहां जाके ये प्रॉब्लम होनी शुरू की, सार्कोडोसिस हो गया। प्रॉब्लम भी इतनी सीवियर होगी कि भी इसको अपने खाना बिल्कुल छोड़ दिया था इसने, बहुत बुरी हालत हो गई थी इस बच्चे की। हमें समझ नहीं थी, हमने सोचा कि चंडीगढ़ से गई है, वो छोटी जगह है इसलिए इसको डिप्रेशन हो गई है। जब भी इसके ये छह सात एक दो एक साल के बाद की बात है, तो जब इसने बोला मैं खाना नहीं खाती हूँ, सुबह से जाके एक क्लिनिक से शाम को वापस आती थी, इसने घर में आना नहीं वापस, ससुर ने सास ने बोला खाना खाओ, इसने नहीं खाना, आके रात को आना, तो रात को आके भी एक आध रोटी खा के सो जाना। तो दामाद मेरे वहां नहीं थे, दामाद कहीं और जगह थे, उनकी पोस्टिंग और थी। तो फिर हमने जब इसको देखी कि इसकी हालत बहुत खराब है, उसी हाल में दो हज़ार नौ में ही इसके पापा को अटैक, हमने काम बंद कर दिया था ऑलमोस्ट, इसके पापा को हार्ट अटैक हुआ। हार्ट अटैक हुआ तो इसको बताया नहीं उस दिन भर, थोड़ा लेट बताया, बड़ी बेटी थी तब मेरे पास, तब वो यहीं रहती थी चंडीगढ़ में ही, पंचकुला में रहती थी बड़ी बेटी।
तो हम उनको लेके गए, समय समझ भी नहीं थी। फिर मैंने चार पांच बजे बड़ी छोटी बेटी को भी बताया, वो बोलती मैंने जाना, वहां से सात आठ घंटे का रास्ता है जहां उसकी शादी हुई थी। तो उसके ससुर तैयार थे, चलो बेटा हम चलते हैं। तो फिर मैंने उसको बोला बच्चे रात को मत आना भी, इसको बोला सुबह आएगी रात को। खैर वहां पे स्टेंटिंग हुई इनकी, स्टेंट पड़े इनके, वहां पे एक स्टेंट पड़ा। तो ये अगले दिन आए सब लोग। फिर जब हमने इसकी हालत देखी तो हमने इसको बोला तू यहाँ यहाँ दिखाओ। यहाँ भी मैंने दो तीन डॉक्टर को दिखाया और इस, किसी को कुछ समझ ही नहीं आ रहा था क्या प्रॉब्लम है, किसी को ये नहीं पता था इसको सार्कोइडोसिस हो गया। इसकी आंखें बिल्कुल ब्राउनिश हो गई थी, चुभन होती थी आंखों पे इसके, इसकी आंखें खुलती नहीं थी बिल्कुल नहीं। लिम्फ नोड इसके एनलार्ज हो गए थे चेस्ट के, और सलाइवा ग्लैंड भी इसका इन्वॉल्व था, क्योंकि सलाइवा था ही नहीं मुंह में। हर टाइम इसने फ्रूटी हाथ में रखनी तब इसका मुंह खुलता था, बात नहीं होती थी इससे। <clears throat> भूख तो बिल्कुल, रोटी तो बिल्कुल ही बंद कर दी थी। और इसने रात को सोती नहीं थी, दो दो सौ वाट का बल्ब लगाना तब इसने लेटना, इसको इतनी डिप्रेशन होती थी उसमें। यहाँ पे जब ये आई मेरे पास तो कई डॉक्टर जब हमने बदले, तो एक दिन मैं डॉक्टर के यहाँ पे डॉक्टर खुराना थे उनके पास गई, क्योंकि इसकी चेस्ट पेन होती रहती थी सारा दिन, चेस्ट पेन थी। तो उस दिन दिखाने गई मैं इसको, तो उन्होंने बोला चेस्ट के एक्सरे भी हुए, अब कुछ नहीं, वो उनको भी समझ नहीं आया। तो जिस टाइम हम आ रहे थे वापस गाड़ी में, गाड़ी मेरे को चलानी आती नहीं थी, चला तो यही रही थी। तो इसके स्क्रीन सेवर पे, इसके मोबाइल पे गुरुजी का, इसने मोबाइल बंद कर दिया, उस पर चेस्ट पोर्शन आ रहा था गुरुजी का, स्विच ऑफ करने के बाद भी ये बोलती पता नहीं क्यों चेस्ट पोर्शन आ रहा है। तो घर में आ गए हम लोग, फिर हमने फिर नहीं फिर उसके बाद चेस्ट दिखाने गए इसकी, चेस्ट जब दिखाई तो आंखें पहले सॉरी आंखें दिखाने गए इसकी, आंखें जब दिखाई, यहाँ गरेवाल है डॉक्टर उनके यहाँ, तो उसने बोला बच्चे तू चेस्ट का सिटी स्कैन करवा, तेरे को पक्का सार्कोइडोसिस है, आंखों को तो तेरी पे कहते सौ बैलून का प्रेशर है, अभी तेरी नजर नहीं गई है, अगर नजर तेरी है पर अब कभी भी ये अगर नजर चलेगी तो कोई दुनिया की ताकत तेरी नजर आईसाइट तेरी वापस नहीं आएगी, पर तू पहले सबसे पहले chest x ray chest C T scan करो। तो उस दिन संडे था, खैर हमने इसकी वो करवाई, तो इसको पहले ले, इससे चला भी नहीं जाता था तब इसको, जिस दिन इसका सामान वापस भी आया था इसको कोई होश नहीं थी कि मेरा सामान आया वापस, मैं कहाँ रखूं, कहाँ मेरे कपड़े, या कैसे इसको नहलाना पड़ता था इसको, बाथरूम में मैं पकड़ के ले जाती थी। तो जिस दिन इसका एक्सरे सिटी स्कैन हुआ तो हमने, वो डॉक्टर कर रहा था, तो मैंने उससे पूछा भी बच्चे क्या है इसमें, कहता जी नहीं मुझे तो कुछ नजर नहीं आ रहा।
पर फिर जब ये इसको हमने घर छोड़ा, फिर हम जब रिपोर्ट लेने गए तो मैं और मेरे हस्बैंड थे, तो उन्होंने हमने पूछा भी, उन्होंने तीन चीजें लिखी थी, एक सार, सार्कोडोसिस, एक टी बी, एक कोई चीज और लिखी थी। तो मैंने उनसे पूछा कि भी ये ये तीसरे क्या चीज है, हमें तो पता नहीं था भी ये क्या चीज है। बोलते जिसने आपको रिकमेंड किया जी आप उसी डॉक्टर से पूछो। अच्छा, मैंने सोचा जरूर ये कोई गलत बात होगी जो बता नहीं रहा। तो मैंने घर आई तो इस बच्चे को बोला, बेटी को ही बोला तू देख, इस नेट पे देखा, तो कहती नहीं मम्मी ये भाई ऐसा नहीं है कि फेटल हो भी, तो हमें विश्वास नहीं रहा था। खैर अच्छा, फिर उसने बोल दिया डॉक्टर ने, जो डॉक्टर गरेवाल था, बोलता अगर तेरे को सार्कोडोसिस है तो तू पी जी आई के अलावा कहीं तूने ट्रीटमेंट नहीं करवाना, तो पी जी आई में भी डॉक्टर जिंदल तेरे को मिलेंगे, वही इसके इसके माहिर हैं और एच ओ डी हैं चेस्ट के, तूने वहां जाना है। तो फिर हम नेक्स्ट डे पी जी आई गए, पी जी आई गए तो जब हम गए तो उस समय डॉक्टर जिंदल नहीं थे, डी एन बी कई डॉक्टर कर रहे थे उनके अंडर, हम उनके पास गए, उन्होंने एक लाइन बना दी, लिस्ट दे दी मुझे, ये ये टेस्ट इसके करवाओ, उसमें एक कैंसर भी था। तो हमने सोचा पता नहीं क्या प्रॉब्लम है, तो फिर हमने कुछ तो टेस्ट करवा लिए, कुछ अभी चल रहे थे। तो एक दिन इसका वो पीस लेना था, इसका लंग्स में से पता नहीं क्या था वो, उसका वो बहुत पेनफुल था, तो उस दिन और खाली पेट लेना था। उस दिन मुझे पता है इसको कैसे हम लेके गए पी जी आई, क्योंकि इससे तो ना चला जाता था ना मुंह खुलता था। तो खैर मैं लेके गई, जिस टाइम इसका वो पीस लिया था तो मुझे इसकी चीखें बाहर सुन रही थी, मैं बाहर बैठी थी तो मुझे काफी दूर पे इसका सुन रहा था बच्चे की चीख। तो अभी इसकी रिपोर्ट मिली तो मैं जिंदल फिर भी नहीं मिले। फिर मेरी एक, हमने लोगों को कांटेक्ट किया काफियों को कि भी किसी की अप्रोच से मिल जाए हमें। तो एक मेरी बेट, भाई की बेटी वहां पे पी एच डी कर रही थी माइक्रोबायोलॉजी में, तो किसी ने बोला वो ऐसे ऐसे कर रही है, तो मैं उन, उसको कांटेक्ट किया बच्चे को कि भी बेटे ऐसे ऐसे इसका ये है, रिपोर्टें हमें मिल नहीं रही, पी जी आई वाले ना हमें रिपोर्टें दे रहे, ना इसका अभी कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट हो रहा है, तो हमें रिपोर्ट चाहिए उससे लैब की। तो बोलती बुआ जी मैं ट्राई करती हूँ, तो वो उसने ट्राई करा तो कुछ तो मुझे मिल गई। तो उस दिन उसने हमें जिंदल साहब को मिला दिया। जिंदल साहब को मिलाया तो वो लड़की ने अपना कोट कूट पहना हुआ, तो उसके समय किसी ने रोका नहीं। अंदर गए तो उसने पूछा, डॉक्टर जिंदल ने पूछा बच्चे क्या करती हो, तो इसने कहा ऐसे ऐसे मैं डेंटिस्ट हूँ। तो खैर उन्होंने बहुत अच्छी तरह देखा इसको, और उस दिन रिपोर्ट भी नहीं फाइनल आई थी, तो उन्होंने सार्कोडोसिस का इसको स्टीरॉयड दे दिया और उस दिन चौबीस एम जी से और बोल दिया बच्चे तेरे को यह सार्कोडोसिस है, और जो दवाई दी वो स्टीरॉयड था चौबीस एम जी, चौबीस एम जी से शुरू किया था इसका। हम लोग, मैं इसकी दवाई हम लेके आए अपने घर में, हम एक बजे के करीब पहुंचे तो उस दिन इसने पहली डोज के बाद इसने पहला फुल्का खाया।
सब्जी खाई, कोई वो रोटी खाई, फिर आहिस्ता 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 ये थोड़ी थोड़ी ठीक होने लगी। हम फॉलोअप पे जैसे जैसे वो बुलाते थे हम जाते थे, ये ठीक होने लगी उससे। तो टेपर उन्होंने करी, अक्टूबर तक इसकी दवाई चली, जो जो इसको दवाई देते थे वो। तो उसके बाद इसका ठीक हो गया, मतलब प्रॉपर ठीक थोड़ी थी, पर उन्होंने फिर कोई और दवाई साथ में रखी इसके लिए। इसकी शादी हो चुकी थी, पर इसको ये बोल दिया कि बच्चे तू हिमाचल में सेटल नहीं होएगी क्योंकि तेरे को वो वेदर सूट नहीं किया, तू सेटल नहीं होएगी, तू आए जाएगी वहां पे। तो हम खैर इसके ससुराल वाले अच्छे थे, उन्होंने रोका नहीं, तो ये फिर हमारे पास ही रहने लगी। यहाँ रहती रही तो प्रैक्टिस इसने थोड़ी सी शुरू करी क्योंकि ज्यादा इसकी हिम्मत नहीं थी। तो बच्चा ये तब इतने में इसकी ट्रांसफर दामाद की इधर कहीं हो गई, हमारे से यहाँ नालागढ़ में बद्दी जहाँ पे थी तो वहां पे हो गई। तो वो कभी कभी वीकेंड पे कभी दो पे आ जाते थे, तो पर ये यहीं रहती थी हमारे पास ही। और इसके फिर स्टीरॉइड की वजह से गॉल ब्लैडर में स्टोन हो गया। स्टोन में इतनी पेन हो गई कि हमें पंद्रह दिन के अंदर अंदर इसकी गॉल ब्लैडर रिमूव करवाना पड़ा। और उसके बाद फिर हमें फिर इसके बेटी हुई। हमें तो खैर पता नहीं था कि भी भगवान इसको इशू भी देगा, क्योंकि जो इसके हालात चल रहे थे। तो बेटी हुई, बेटी के बाद और ठीक हो गई है। फिर इसने एम डी एस करी उसके बाद, जैसे जैसे ठीक हुई, पर दवाई जैसे फिर इसने होम्योपैथिक पे शिफ्ट कर लिया अपने आप को सार्कोडोसिस के लिए, होम्योपैथिक पे कर लिया तो मतलब ठीक ही चलता रहा सारा। और फिर इसने एम डी एस की, एम डी एस इसकी सोलह में पूरी हुई। तो इसके बाद इसने प्रैक्टिस और अच्छी करनी शुरू कर ली, अच्छी क्लिनिक खोल दी। तो गुरुजी के मतलब इस पे बहुत मेहर थी, तो इसको बहुत सपने भी गुरुजी के आते थे बेटी को। तो इसका एक बार क्या हुआ, इसको खैर विश्वास तो हमें तो अब तो पूरी फैमिली को क्या, मेरे सारे रिश्तेदार मेरे मायके में सारे जने हैं यहाँ, उनके जिन इनके डॉक्टर सरदार जी हैं जो जनरल दीपेंद्र अंकल, उनके काफी संगत है जो मेरी भेजी हुई जाती है वो, क्योंकि मेरी बेटी बोलती थी कि भी आपको बाहर निकाल देना, इन्होंने इतने लोग भेजते हो वहां पे। मेरे को ये लगता था किसी को कोई तकलीफ है तो मैं बताती थी कि भी नहीं आप वहां चले जाओ, वहां वहां मत्था टेको। तो गुरुजी दूर करते और करते भी हैं, बहुत अच्छा करते हैं। हमें बीच में एक बार हमें मौका मिला डुगरी जाने का भी। डुगरी हम इसकी शादी से पहले मैं गई थी एक बार, पंकज के साथ ही गई थी, गौतम के साथ। तो हमें बापूजी मिले उस दिन वहां पे। तब हमारे हालात अच्छे नहीं होने हुए थे, तब ये बीच में मेरा रह गया था। तो जब हम बापूजी के पास पहुंचे तो उन्होंने, तब वहां संगत नहीं आती थी ज्यादा, तो हमने बापूजी ने हमें लंगर करवाया वहां पे।
तब वहाँ गौरव की मम्मी भी नहीं थी, राजू थे, राजू थे तो बापूजी थे। तो बापूजी ने उस दिन हमें दो तीन घंटे घुमाया, जहाँ से गुरु जी ने चले गए थे लास्ट बार, जहाँ गुरु जी ने तपस्या की, वहां गांव में जहाँ गुरु जी का जन्म हुआ था, जहाँ गुरु जी रहते थे, सब जगह से हमें वहां की ईंटें दी, वहां के जो मोर के पंख गिरे हुए थे वो दिए। अच्छा, फिर मैंने बापूजी को अपने हालात बताए तो बोलते तू ऐसा कर, अगर तेरा घर वाला तीन रोटी खांदा तो दो रोटी खुआ के एक रोटी कुत्तिਆਂ ਨੂੰ पाया कर। मैं क्या जी ठीक है। और तुसी ऐ करना, कहंदे पूर्णमासी नूं ना गुरुद्वारे च एक साबन दी टिक्की नहान दी, एक कपड़े धोण दी, कहंदे गुरुद्वारे च दियो। अच्छा, मैं वो हमने वो भी करी। नाले तू एक होर करना, कहंदे तू मैनू ना एक पगड़ी भेजी, पगड़ी भेज के जेड़ी पगड़ी फिर मैं उस दिन पाई होएगी ना, किसी कोल भेज दी, तू नहीं आ सकदी, तू भेजी मेरे को। फिर वो पगड़ी भी मेरे दी अपनी चुन्नियां बनाई, कहंदे वो चुन्नियां लई। तो ये मुझे मौका मिला, पुनीत जाते थे, डॉक्टर पुनीत और पंकज जाते थे डुगरी में भी, तो मैंने इन बच्चों को बोला बेटा मेरे से, मैंने एक पगड़ी ली, उनको दिया कि ये बापूजी को दे देना और उनको बोल देना वशिष्ठ आंटी ने भेजी है, जो आपने इसके बदले में देना था वो आप दे दीजिए। तो ये डॉक्टर पुनीत लेके गए वहां पे, वहां लेके गए तो उसे फोन कलर की पगड़ी बांधी हुई थी बापूजी ने, तो उन्होंने मुझे वो पगड़ी अपनी उसके पास भेजी। उसकी तीन चुन्नियां बनी मेरे घर में लाके, हमने मैंने एक मैंने ली, दो मेरी बेटियों को लिए मैंने रखी, तो वो वो भी मैंने करा जो उन्होंने कहा। तो राजू ने मुझे बताया, तो बोलते जी गुरुजी रोज रात को फोन करते थे, अज कौन कौन आया सी? तो कहंदा मैं क्या चंडीगढ़ों आए सी वशिष्ठ आंटी। हाँ तोले वाले कहंदे हाँ हाँ हैगे है, वो मेरे पहलों दे भगत है, कहंदे वो मेरे पहलों दे भगत है, तो मैं जानदा उन्हां नूं। उसके बाद मेरा सारा कुछ देखो जी, जो जमीन मेरी बिकी थी, जब ये गुरुजी ने मेरा सारा कुछ ठीक किया, दो हजार पांच छह की बात है या सात के सात के बाद की बात है ये, जो जमीन हमारी सत्तर लाख की भी नहीं बिक रही थी, वो जमीन हमारी एक गुरुजी के बाद जाने के बाद, जब गुरुजी ने बोला मैं कुछ करदा चल तेरी पूरा, अक्टूबर में हम गए थे, दिसंबर इकतीस दिसंबर की बात है, आ, कोई पार्टी हमारे घर में आई तो उनके साथ इनकी बात एक करोड़ की होगी उस जमीन की। हम बहुत खुश कि भी एक करोड़ में जमीन हमारी बिक गई तो हम एक करोड़ बैंक को दे देंगे। तो हमने, उन्होंने जी हमें, मुझे याद है पांच लाख रुपया वो हमें बयाने का देके गए, और कुछ दिनों में उन्होंने वो हमें पैसे भी हमने बैंक को दिया। इतने में हमारी दूसरी जगह की जमीन थी, वो भी कुछ आ, उतने कितने मतलब बिक गए। खैर अप्रैल मई में हमने दो हज़ार आठ में हमने पूरा लोन गुरुजी की कृपा से वो बैंक को दे दिया और हमारी जो जमीन वो बची, हमारी बिल्डिंग बैंक ने अपने उसमें रख ली थी, जो यहाँ पे शोरूम था वो रख लिया था। तो जमीनें तो हमारे पास ही थी सारी, घर था हमारे पास, पोल्ट्री फार्म हमारे पास था, तो पर बैंक वाली बिल्डिंग जो थी वो उसने मतलब हमने अब आजकल वो बैंक को दे रखी है, तब हम तब उन्होंने वो हमारी अपना ताला लगा दिया था इनकम टैक्स वालों ने, सॉरी बैंक वालों ने, वो हमने छूट गया हमारा। फिर वो उसके बाद वो हमारा बैंक को हमने बैंक को दिया। अब उसके बाद हमने बैंक को दिया, बैंक में ठीक किराया आ रहा है हमें, और वो जमीन हमारी और जमीन हमारी जो थी वो हमने फिर रेंट आउट कर दी, जो हमारी जहाँ पे हमारा काम था हमने सारा कुछ रेंट आउट किया। पोल्ट्री फार्म हमने बेच दिया था क्योंकि हम हमने पोल्ट्री फार्म में हम इंटरेस्टेड भी नहीं थे और ना हमारे बस का था, दूरी में भी था, ये बीमार हो गए थे, फिर हमने वो पोल्ट्री फार्म बेचा। अब हमने जो भी हमारे पास था हमने सारा कुछ रेंट आउट करा हुआ है, उसकी अच्छी खासी हमें इनकम है, हमें रोटी मिल रही है, दवाई मिल रही है, मेरे बच्चे सेटल है उनकी कृपा से। और हमारी कोई भी तकलीफ, हम डेली अपने गुरुजी का लॉकडाउन जिस दिन से हुआ, मैं अपने घर में, हमारे में संगत होती है पांच बजे से लेके सात बजे तक हम अपने गुरुजी के पास बैठते हैं। मेरे बच्चों पे, मेरे बच्चों के बच्चों पे उनकी बहुत कृपा, सारे बच्चे मेरे पास बैठते हैं। हम वो करके, मेरी मेरी एक दोती है मेरे पास बैठी, बेटी की बेटी जो हुई थी, तो ये इसका जो नाइनटीन्थ में इसका जन्मदिन था दो हज़ार उन्नीस में, पता नहीं कौन संगत जी इसको, हमारे घर में एक गिलास था स्टील का, उस पर ढक्कन दिया था, उसके अंदर दो कश्मीरी नाखें थी और एक टॉवल था। गुरुजी का स्वरूप जहां मैंने अपने घर में रखा हुआ है टेबल पे, उसका एग्जैक्ट वही टेबल क्लॉथ था वो था, और एक अच्छा टॉवल है वो हमारे घर में कोई छोड़ गया। मैंने सब संगत को पूछा कि ये किसका है, किसी ने नहीं बोला कि हमारा है। और ये बच्चे को यही है कि नानी जब भी आप, पिछली बार मैंने अमेरिका के लिए की, बोले बताया नहीं मेरा, मैं ये मेरे पास बैठी हुई है तो बोलती है बताओ ये मेरा भी, मेरे को गुरुजी ने ये दिया है। तो गुरुजी की बहुत कृपा है हम पे। हमारे घर में, हमारे बेडरूम में जो हमारे कैलेंडर लगा हुआ है गुरुजी का स्वरूप वाला, उसमें ऑरेंज कलर का अमृत उसमें से बरसा हुआ है। तब हमें समझ भी नहीं थी क्या ये क्या चीज है। पहली बार जब हमने संगत इस बेटी के जन्मदिन पे करवाई थी, धोती के जन्मदिन पे करवाई थी, तो जो हमारे गुरुजी का स्वरूप था उसके पीछे में हमारा साइड बोर्ड था, साइड बोर्ड के ऊपर में जो शीशा लगा एग्जैक्ट उसमें जोत बनाई हुई थी गुरुजी ने, और उस पे अमृत बरसाया हुआ था पहली बार जो था। उसके बाद तो चलो हम ये नहीं कह रहे कि भी उन्होंने अमृत नहीं बरसाया, उन्होंने तो बहुत कुछ बरसाया हमारे पे, हमारे वो काम किए जो हमने कभी सोचे नहीं थे। मैं आज मतलब इतनी सेटिस्फाइड हूँ उनकी कृपा से कि भी जब हम इतना लाखों कमाया ये अर्न करते थे तब भी मैं इतनी नहीं थी जितनी अब हूँ। अब उनकी कृपा से हमारे पास सब कुछ है, सब कुछ है, वो भी है हमारे पास, गुरुजी भी है जो हमें चाहिए थे। जो जब हमें फिजिकली हमें समझ नहीं थी, हम उनको प्यार भी नहीं कर सके, हम अपने मन की मुराद पूरी नहीं कर सके, उनको टच करके उनके पास बैठ के। लास्ट टाइम मैं आपको एक बात बता दूं कि जिस दिन आ, मैं गुरुजी के पास दो हज़ार सात ट्वेंटी फोर्थ मई को गई थी लास्ट बारी। जब हम दिल्ली जाते थे तो हम इतना खुश नहीं होते थे क्योंकि हमें पता नहीं था क्यों कि वो दिल्ली वाली संगत हमें क्यों रोक देती है। तब हमें समझ नहीं थी कि हमें चलो दूर से बैठ के भी गुरुजी के दर्शन हो रहे हैं, या गुरुजी अब हम अपने घर में ही कर रहे हैं, तब भी हमें तब हमें बहुत दुख होता था कि अब हम छह महीने में एक बार जाते हैं तब भी गुरुजी के पास नहीं जाने देते, हमें टच नहीं करने देते, हमें गुरुजी के पास नहीं बैठने देते। मेरे बहनों के वो कैंसर हो गया था, अपनी बहन को लेके मैं गई थी चौबीस मई टू थाउजेंड सेवन को। तो मेरी बेटी ने भी जाना था, तो बेटी को रात को सपना आता गुरुजी का, वो उनको बोलते हैं, इसने बोला मैंने जाना, इसका फिफ्टी फिफ्टी था मैं जाना है क्योंकि क्लिनिक भी ठीक है, तो मैंने बोला तू चल, हमने जाना था। तो इसको रात में ड्रीम में कहते हैं Guruji you come after forty five days, और वो फोर्टी फाइव डेज इसके तब आए थे जब गुरुजी की डुगरी में क्रिया सेरेमनी थी, तब हम तब ये वहां गई थी। और इसको तो खैर बहुत सपने आते थे, तो मेरे को जब गुरुजी से मैंने लगना था तो मुझे तो एक बार ड्रीम आया था कि गुरुजी हमारे घर में आए, हमारे बेडरूम में बैठे हैं, मेरे हस्बैंड उनको अपनी सारी रोने बता रहे हैं कि हमें ये तकलीफ हो रही है गुरुजी, गुरुजी ये हुआ ये हुआ। और मैं किचन में अपनी में जाके उनके लिए चावल और आलू की सब्जी बना रही हूँ। चावल ऐसे बना रही हूँ कि मैं पतीले में, कभी मैं पतीले में नहीं बनाती, पीतल के पतीले में पतीला चावल बना रही हूँ और वो चावल ओवरफ्लो हो रहे हैं, ओवरफ्लो होके वो बासमती वाले चावल बाहर आ रहे हैं और साथ में सब्जी मैंने रखी है कि अपने गुरुजी को खिलानी मैंने। ये पहली बार का सपना। और उसके बाद तो आया हो तो वो मुझे याद भी नहीं रहने देते सपना में मेरे को क्या आ रहा है, आता भी कम है। बेटी को सपने में बोलते थे, एक होते थे गुरुजी सबको सपने आते हैं, सबको बताते हैं, हमें तो अब अपने सपने भी, भी आना छोड़ दिया। तो बोलते मैं सपने में उसके आता हूँ, तुम्हारे तुम्हारे तो मैं दिल में रहता हूँ, कहते तू मेरे दिल में रह, सॉरी तुम तुम लोग मेरे दिल में रहते हो, सपनों में मैं उसके आता हूँ जिसको नहीं दिख रहा हूँ उसको सपने में मैं आ रहा हूँ, तुम्हारे दिल तुम मेरे दिल में रहते हो।
तो हमने हमें तसल्ली है कि हम उनके दिल में रहते हैं। हम उनके बहुत बहुत शुक्रगुजार हैं। जैसी कृपा वो हम पे करते हैं ऐसी सब संगत पे करें। मैं तो यही कहती हूँ, ऐसे टाइम में सब अपनी आस्था बनाए रखिए। इनके अलावा मेरे पास तो और कोई चारा नहीं, आपके पास भी नहीं होगा। आप भी इनके पास इस अपनी आस्था इनमें रख के अपना सहारा बनाइए इनको, आप इनके चरणों में लगे रहिए। जय गुरु जी।